जितने समय में आप मैक्री से प्रेंच प्राइज मंगवाएंगे उससे भी कम समय में आप ये टेस्टी पटेटो बाइट्स घर पर बना पाएंगे और ये खाने में बहुत ज्यादा क्रिस्पी होते हैं सिर्फ दस रुपे से मैंने एक प्लेट भरकर इसको बनाया है हलो फ्रेंड्स वेलकम तु माई न्यू व्लॉप और आज मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आप घर पर बहुत टेस्टी पटेटो बाइट्स बना सकते हैं जिसको आपके बच्चे रोज मांग मांग के खाएंगे अब आपको बजार से प्रेंच प्रेंच प्राइज प्राइज लाने की जोड़त नहीं है आप घर पर ही बहुत जादा क्रिस्पी और टेस्टी पोटेटो बाइट्स बनाने के लिए मैंने देखिए यहां पर ना चार आलू लिया है और इनको मैंने छील लिया है और अच्छे से मैंने बाश कर लिया है अब मैं आपको बताऊंगी कि देखिए मैं ऐसे आपको दिखाते हूं इस अलू को हमें चार होता है इसकी जो किनारी है यहां से क्योंकि हमें ना इनको थोड़े छोटे-छोटे-छोटे स्क्वाइर में कट करना है तो इसको रटा देना है इन आलू को हम वेस्ट नी करेंगे इनको बाद में भी उसकर सक देखिए बीच में से ऐसे कट करना जैसे आप प्रैंच प्राइस बगरा बनाते इस ना उसी टाइप से हमें देख्यास करना है अलबर लबे लबे यह देखिए इसको आप देखिए ऐसे कट करिए बहुत जल्दी आपके गट हो जाएंगे यह इनको ऐसे फटबट से पट प्रोटेटों को देखे हैं अंच्छे से बिगुल स्कोयर में विदेखे बिगुल अच्छे से मैंने कट कर लिया है और इनको आप चाहे को अगर आपके पास बड़े आलो आप उनका भी उस कर सकते हैं मैंने आपे चार आलू नेते हैं अगर अपसे में ज्यादा बड़े हैं तो आप दो आलू का भी उस कर सकते हैं अब एक कडाई में ना मैंने अच्छे से देखिए पानी अच्छे से मैंने बॉइल कर लिया है और इसमें ना मैं एक चमच नमक डाल रहे हूं ताकि जो इसमें ही हम जो मैंने डिमें डिया मैं और आलो皮 नियुक्य अच्छे से में पानी गूञएनन रहे जाल रहे हैं तो आप याद रखेगा कि हमें इसको बहुत जादा नहीं करना है और फिर हम अपने बनाएंगे पटेट्टो वाइट्स तो देखे देखते हैं कि हमारा ही अच्छे से बॉइल हुआ है तो मैं आपको दिखाते हूं कि आप इसको कैसे चेक करिए इसको हमें इसमें लेना है इ अच्छे से नहीं हो रहा है हमें से इतना ही करना है इसको हमें हाँ बॉइल ही इसको करना है बाकी जब हम फ्राइब करेंगे तो यहां पर देखिया मेरे पाइनल यह अच्छे से बॉइल हो गया है अब मैं इसको क्या करते हूं एक चलनी में अच्छे से मैं बिल्कुल इसक डाल लेकंग दूझ मैं अब यहां पर कई चनली में स्टाखान-पेज़ए यहां पर यहां थोड़ा से यहां पर लस्कन का पेस्क बना one energy और का युहां पंपर चमौ और सब्स्कूरह मेहां ऐसाद नहीं को मेधा कका आपके पास आपके पास सद्राइज काहरो नहीं है तो आप प्र नुछ क shutting फो Som अगर आपके चोटे बच्ची आप नहीं डालने चाहते हैं जाल देखिए तो जरूर यूज़ करिएगा और थोड़ा सामें आदा सा चमाच में यहां पर डाल रही हूँ नमार और आम इन शब को बिलकुल अच्छे से ऐसे मिक्स कर तुरु रहा है कि मेरे बहुत ज़्यादा क्रिस्पी and crunchy है अगर आपके पास नहीं तो आप चावल की अटे का यूज करिये इसको न बिल्कुल अच्छे से देखिया आसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अच्छे से बिल्कुल मिक्स बहुत ज्यादा हमें मैदा और कॉन फ्लोर का इस इतना करना है कि इसमें हलका हलका सा उसके ओपर से कोट लग जाए थोड़ा थोड़ा ही हमें यूज करना है और देखिए इसकी खुश्बू और यह जो देखने में काफी अच्छा लग रहा है ओर यह काने में भी उतना ही अच्छा होका है और आप देखिएगा कि इससे कलर बहुत अच्छाएगा थाने में यह उतने टेस्ची लगेंगे और मार्केट से भी जादा अच्छा आपके घर पे बच जाएगे प्रणभ करेंगे ऐसे गट्राय कर लेंगे भी जितने हमारे भठ और में उस्के हम वसतने करेंगे कर देखियो मेरे यह जाएं के अच्छा आपके नहीं है तो मेरे रिख से लिग जिए करने हम दुड़कर आपसने ऐंगे अब यह दो अभी दु आपके शुक्त को विखे राप इस प्राइट कोी निगाल लेकाइट यहाँ पाईली हूं पाइनल एक प्लेट में निकाल लेते हूं ऑट जो बचे में हमारे छोड़ी से प्रिट्टु रह गया है उनको भी हम इसी तरीके से प्राइब ही कर लेंगे तो देखिए है काफिर्स् प्रिस्पी अड्र 아न्य बिल्कुल ये बने है अब ये दिगुण उगाए ये बहुत ही आप देखेंगे ना आप भी इसको जरूर टाय करेगा क्योंकि यह बहुत है क्रिस्पी और क्रंची बनते हैं और आपके बच्चों को बहुत ज्यादा अच्छ लगेंगे और देखे मैंने तीन चार आलो में काफी सारे मैंने पटेटो पाइट्स बना दिये और आप चाहे ना तो इसको ब्रेट स शेयर एंड सब्सक्राइब करिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाइए